Hello friends, I am Gita and welcome to Gita Tech Secret So friends, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Facebook पर page कैसे create करते हैं So friends, Facebook page create करने से हमको बहुत सा रफ हाइदा होता है आपको मालूम है जैसे कि हम कोई भी वीडियो से होता है अगर page पर share करते हैं तो वो page हमारा monetization भी के लिए apply कर सकते हैं उसमें money भी income कर सकते हैं और हमारे जो business भी हम करते चाते हैं तो भी उस page पर सब कुछ share करके हमारे business को भी grow कर सकते हैं तो आज के इस वीडियो में हम सिखेंगे Facebook पर page कैसे create करते हैं तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको request है कि इस वीडियो को आप end तक जरूर देखिएगा अगर इस वीडियो आप लोगों अच्छा लगता है तो इसको एक like कर दीजिए share और comment भी कीजिए और जो first time हमारे चैनल देख रहे हैं तो please friends subscribe our channel and also press the bell icon उसमें all notification on कर दीजिएगा तक कि आने वाले वीडियो का notification आपको पस पहला आजाएगा so friends चलिए आज के वीडियो स्टार्ट करते facebook पर page कैसे create करते so friends facebook पर page create करने के लिए सबसे पहले facebook open करना होगा जैसे हम facebook open करेंगे आपको सामने ये देखिए facebook का home page open हो जाएगा आप उपर देखिए त्री जो line दिखाई दे रहा है ये त्री line का उपर क्लिक करेंगे अब इसको थोड़े से स्क्रोल करेंगे आप देखिए नीचे pages का option है इसका उपर क्लिक करेंगे अभी इसका उपर क्लिक करने का बाद आपको देखिए यहां मेरे बहुत सरे pages से उपर देखिए create का option है ये create option को उपर क्लिक करने के बाद आपको यहां get started का option को उपर क्लिक करना होगा आप जैसे get started करेंगे आपका जो channel का नाम जो page का नाम देना चाहते हो वो यहां enter करना जैसे कि मेरे यूटूब का चैनल एक है kids channel गीता smart kids तो मैंने उसी youtube channel का नाम से ही मैंने एक page यहां create कर रही हूँ तो गीता smart kids करने का बाद इसको next करेंगे बाद में आपका channel जो किस category में आता है मतलब education आता है या personal blog से आता है या कुछ entertainment आता है कुछ shopping कोई भी मतलब आपको कुछ business है इस तरह का आपको यहां एंटर करना पड़ता है जैसे कि सपोज आपको कोई clothing के business है आप यहां cloth के कपड़े बगरा सबसें मतलब यहां सेयर करते हो इसका price मतलब सेयल करते हो तो उसी सब से clothing and sale कर सकते हो अगर cooking के channel है तो आप cooking related यहां category select कर सकते हो तो यहां category select करने के बाद इसको next डालना है जैसे कि मेरा कीट्स है तो यहां kids website के यह लवाय और कुछ option नहीं था मैंने ऐसे ही डाल दिया तो बाद में इसको हम next डालेंगे जैसे next option के उपर click करेंगे हमारे जो page है फिर बाद में यहां कुछ हो अगर आपको पास website है तो website के address entry करने के लिए पूछता है अगर नहीं है तो no लगा के आप save कर देना फिर बाद में यहां जो channel का profile picture से आप यहां लगा सकते हो तो channel profile pictures कुछ भी आप select कर सकते हो तो आपका यूटूब चैनल पर है उस ही साब से नहीं तो आपका पसंद ही साब से कोई भी फोटो यहां profile picture आपको लगा सकते हो तो profile picture लगाने से आपको मतलब फायदा होता है क्या है ना अगर आपको जो channel है फ्टोड़ा जो page है इसका look थोड़ा अच्छा दिखता है तो यहां देखिए मैंने गीत स्मार्ट कीट्स का जो लोगो है मैंने यहां इसको लगा दिया अभी इसको turn on profile जो picture के है इसका guard लगा सकते हो मतलब कोई भी इसका screenshot नहीं ले सकता सब कुछ को यहां जो जैसे की guard जैसा हो जाएगा फिर बाद में यहां profile picture भी जो background जो banner था इसको banner भी आप चेंज करना चाहते हो तो banner भी आप लगा सकते हो अभी मैंने ऊपर भी banner भी लगा दे इसको save कर दिया अभी इसको done करेंगे जैसे done करते हैं हमारा page create हो गया अभी page create होने के बाद बाद में इसको हम अभी यहां चाहते है तो आपका इसको next करना है जैसे कि आपका जो भी facebook वा जितने सारे friends circle से सबको यहां notification चले जाएगा कि आप एक ने paste create कर दिया तो उनलों को आपका paste को like करेंगे और paste को भी उनलों को follower space पर भी बढ़े जाएगा तो बाद में आप यहां एक welcome post भी डाल सकते हो जैसे कि कुछ तो type करना होता है जैसे कि text या video डालना होता है कुछ images डालना होता है आप यहां इस तरह का डाल सकते हो डाल जैसे हम facebook पर image share करते, text share करते, कुछ video share करते इस तरह का आप कर सकते हो जैसे कि मैंने एक page create कर दिया तो hello everyone welcome to my page ऐसा लिख के मैंने इसको news feed पर चोड़ दिया तो इसको create post करने के बाद देखिया successful हो गया हमारे page create हो गया और इसमें भी post डालना भी सुरू हो गया तो इस तरह का सो होगा आपको कितना सारे photos डालना होता है image डालना होता है जो भी आप डाल सकते हो so friends यह था आज का वीडियो की facebook पर page कैसे create करते, अगर इस वीडियो अच्छा लागा तो please friends इस वीडियो के एक like कर दिजिए, comment कीजिए और share भी कर दिजिएगा, अगर जो हमारे चै Thank you friends for watching this video, thank you